So guys, अभी मैं जा रही हूँ Dentist के पास। अगर आप सब अमेरिका आते हो तो ये गलती कभी मत करना। मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि बहुत लोग ना जानते हुए कर जाते हैं। तो अगर आप सबका अमेरिका में भले ही एक दिन आने का प्लान हो, पर ये गलती बिल्कुल मत करना। मैं जा रही हूँ Dentist के पास टीथ क्लीनिंग कराने के लिए, और मैं कोशिश करूँगी कि जो भी Dentist जो है, जो मेरा टीथ क्लीन कर रही है या करेगा, तो मैं उनसे जानने की कोशिश करूँगी कि यहाँ क्या प्रोसेस है अमेरिका में Dentist बनने का, कितने पैसे लगते हैं और उनकी कितनी कमाई हो जाती है बीइंग अ Dentist. तो आज सारी डिटेल्स मैं बताऊंगी और कितने पैसे लगते हैं अगर आप जाके टीथ क्लीनिंग करवाते हो तो कितने पैसे लगते हैं अमेरिका के अंदर, और इंश्योरेंस का क्या हिसाब किताब है। तो सारी डिटेल्स मैं आप लोगों को आज की इस वीडियो में बताऊंगी। सो बने रहिए इस वीडियो मेरे साथ। और बाहर का व्यू देखें, कलर्स कितना बढ़िया है इस ट्री का, ये देखिए। सो फॉल का सीज़न है, ऑटम है, बहुत ही बढ़िया लगता है बाहर ड्राइव करने में। चारों तरफ रेड, ऑरेंज, येलो पेड़ में पत्ते नजर आते हैं यहाँ अमेरिका में।
जिस गलती की मैंने वीडियो की शुरुआत में बात की गाइज, वो ये है कि अगर आप अमेरिका आते हो तो हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूर लेके आना, क्योंकि अगर आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है और आपको एक छोटी सी खरोच भी आती है और हॉस्पिटल जाना पड़ता है तो आपको हज़ारों डॉलर्स का फटका पड़ सकता है।
तो गाइस मैं पहुँच गई हूँ, बस अब निकल रहे हैं। तो ये रहा क्लिनिक, चलते हैं अंदर। काफ़ी ठंड है, I guess 2-3 degree के अराउंड टेम्परेचर है अभी guys. Hi, what's your name?
I'm Valerie.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Guys, process शुरू हो गया है।
तो ये जो है ये है डेंटल हाइजीनिस्ट। ये Dentist के अंदर काम करते हैं। जैसे आप समझ लीजिए नर्स जो होती हैं वो डॉक्टर्स के अंदर काम करती हैं, वैसे ही डेंटल हाइजीनिस्ट्स Dentist के अंदर काम करते हैं। सो जो टीथ क्लीनिंग वगैरह होता है वो डेंटल हाइजीनिस्ट करते हैं और बाकी सारी चीज़ें Dentist करते हैं।
तो गाइस रिंस के लिए बहुत ही बढ़िया यहाँ पे ये इंस्ट्रूमेंट है, इससे थोड़ा थोड़ा पानी का फुहारा आता है और ये जो पाइप आप देख रहे हो इससे वो पानी सक कर जाता है, तो पूरा का पूरा माउथ आपका ड्राई हो जाता है, निकल जाता है सारा पानी। तो बहुत ही अच्छा, मेरे मुंह में अभी पानी आ गया है तो मैं अब इससे उसे सक कर दूंगी।
Guys, एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि अमेरिका में Dentist बहुत ज़्यादा कमाते हैं। इंडिया में जनरली क्या होता है, MBBS जो भी करने लोग जाते हैं, अगर उनका MBBS clear नहीं होता तो बहुत बार देखा जाता है कि वो Dentist बन जाते हैं। इंडिया के डॉक्टर्स एक्चुअल जो MBBS doctors होते हैं उनसे Dentist को कंपेयर करोगे तो वो ज़्यादा कमाते नहीं हैं, पर यहाँ पे Dentist की भी अच्छी खासी जॉब है और उसका रीज़न ये है कि यहाँ सब लोग साल में 2 बार टीथ क्लीनिंग कराते हैं और जो भी बाकी सारी चीज़ें हैं जैसे टीथ रिलेटेड, वो सारी चीज़ें यहाँ बहुत सीरियसली लिया जाता है। जस्ट लाइक हेल्थ, जैसे इंडिया में क्या होता है कि आपकी बॉडी में कुछ प्रॉब्लम हुई तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, दांत वात साफ़ कराने बहुत कम लोग जाते हैं, पर यहाँ पे साल में 2 बार सब लोग जाते हैं क्योंकि इंश्योरेंस की वजह से। Can you tell us something about your dentist course? How long did it take to finish your dentist course and how?
Okay, typically hygiene school will take about 2 years of like prerequisite work and then 2 years of clinical work.
Okay. Okay.
So 4 years total.
Okay.
I think my education was around 20 grand, 20,000, I think, for 4 years.
20 grand for 4 years?
Yeah,
4 years, 20 grand. Not bad if we compare with like medicine, right?
that could be. Oh, absolutely. Yeah.
Yeah.
Well, so when you go to hygiene school, you know how in the United States we have technical colleges and then we have 4-year universities.
Mm-hmm. Okay.
So you can get a hygiene degree from a technical school or a 4-year school.
Okay.
So if you go to a 4-year school, it'll be a little more expensive.
Uh-huh. Okay.
At the end of the day, everybody still gets the same license.
Okay.
But the education, they're just two different paths to get there.
Do you get license for?
Yeah, after you finish your clinical requirements and your book requirements, you take a clinical exam, like with a patient, and then you take a written exam on the computer.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Thanks.
Guys, dental hygienist जो कि ये बंदी है, अगर इनके सैलरी की बात करूं मैं तो जो रेंज है अमेरिका में वो है $50,000 से लेके $1 लाख तक का, जो कि एक साल में ये लोग कमा लेते हैं। और INR में अगर इसे कन्वर्ट करो तो 40 लाख से लेकर 80 लाख तक इजीली कमा लेते हैं एक साल में ये जो डेंटल हाइजीनिस्ट लोग होते हैं, जो कि Dentist के अंदर में काम करते हैं, एज एन असिस्टेंट क्लीनिंग वगैरह करते हैं।
जैसा इन्होंने बताया कि यहाँ पे 20 ग्रैंड्स यानी कि $20,000 में इनका जो डेंटल कॉलेज का फ़ी था वो पूरा कंप्लीट हो गया।
4 साल की डिग्री कर लो आप, या 2+2 जैसा बताया वैसा कर सकते हो। तो $20,000 बहुत कम है अमेरिका के हिसाब से। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप सब यहाँ Dentist का कोर्स करना चाहते हो तो।
मैं फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो उस बंदी ने 2 इयर्स हाइजीन डिग्री एक टेक्निकल स्कूल से लिया था और उसके बाद जो यूनिवर्सिटी है वहाँ से 2 साल का कोर्स किया था। सो ये एक तरीका है डेंटल हाइजीनिस्ट बनने का। और दूसरा तरीका है कि जो 4 साल की डिग्री आप डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में कंप्लीट करके ले सकते हैं। तो 4 साल अगर आप एक साथ एक यूनिवर्सिटी से डिग्री लेते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है, but at the end of the day दोनों तरीकों से आपको सेम डिग्री मिलती है और सेम काम आप कर सकते हो। और जब आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद आपको क्लिनिकल एग्ज़ाम देना पड़ता है पेशेंट के साथ, और उसके बाद एक रिटन एग्ज़ाम देना पड़ता है। और दोनों एग्ज़ाम में जब आप पास हो जाते हो तो आपको डेंटल हाइजीनिस्ट का लाइसेंस मिल जाता है। सो डेंटल हाइजीनिस्ट की सैलरी मैंने पहले ही बता दिया। अब बात करते हैं जो Dentist की सैलरी होती है वो कितनी होती है। आप देख सकते हो स्क्रीन पे, या अगर आप गूगल भी करोगे तो आपको जेनरिक एक सैलरी रेंज मिल जाएगा। तो गाइस $1.5 लाख से लेके $3 लाख तक इजीली Dentist अमेरिका में कमा लेते हैं एक साल में। और अगर आप उसे INR में कन्वर्ट करोगे वो करोड़ों का पैकेज हो जाता है एक साल का गाइस। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आप सब अमेरिका में Dentist बनना चाहते हो या डेंटल हाइजीनिस्ट बनना चाहते हो तो।
गाइस बहुत हवा चल रही है तेज़ बाहर। अब बस घर जा रही हूँ अमायरा के पास। जब मैं निकली थी तो वो सो रही थी, तो अभी होपफुली उठ गई होगी। कुछ 45 मिनट्स लगे करने में। तो 2 शेड्यूल था, एक बार लास्ट टाइम जब मैं आई थी तो नीचे वाले सारे दांत को क्लीन किया था और आज ऊपर वाले को क्लीन किया, तो इसलिए 45 मिनट्स लगे, वरना 1.5 घंटे लग जाते हैं अच्छे से क्लीनिंग हो तो। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो एक गाड़ी और दूसरे गाड़ी के बीच में डिस्टेंस लोग रखते हैं सिग्नल से पहले। मैंने भी अपने आगे वाली गाड़ी से डिस्टेंस रखा है, आप देख सकते हो।
सो गाइज मैं घर पहुंच गई और अमायरा भी जग चुकी है, तो मैं उसके साथ अब खेलती हूँ और मिलती हूँ आप सबको अगले वीडियो में। अगर आप सबको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Alright guys, stay happy, stay fit, bye bye.